हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Competitive Guider में। Competitive Guider चैनल के माध्यम से हम लोग हिंदी व्याकरण के सीरीज में आज का पार्ट टू वीडियो देख रहे हैं। अभी से पहले पार्ट वन वीडियो अपलोड किया जा चुका है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले। अगर आप लोग पहले वीडियो को नहीं देखे हैं तो सबसे पहले पहले वीडियो को देखें ताकि वहाँ से आपको कंसेप्ट क्लियर होगा। वहाँ पे जो पहला वीडियो अपलोड किया गया है वो वर्ण विचार को लेकर बात किया गया है। आज हम लोग यहाँ पे शब्द विचार को लेकर आगे बढ़ेंगे, जो क्लास नौवीं से लेकर बारहवीं तक के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। तो आइए आज हम लोग बात कर लेते हैं कि शब्द विचार पे हम लोग क्या-क्या देखने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, शब्द विचार पे जो सबसे पहले हम लोग देखेंगे उसमें हम लोग यहाँ से सबसे पहले जो देखेंगे वो उत्पत्ति के आधार पे शब्द देखेंगे कि उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं, ये कौन-कौन होते हैं, यहाँ से डिटेल से देखेंगे। साथ में ये भी देखेंगे कि रचना के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं। फिर उसके बाद जो अगला पॉइंट्स देखेंगे वो उपप्रयोग के आधार पर शब्द देखेंगे। और लास्ट जो हम लोग टर्म आज के सीरीज में देखेंगे वह अर्थ के आधार पर शब्द को भेद, शब्द का भेद देखेंगे। तो आज का सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि यहाँ से शब्द विचार पूरा कवर किया जाएगा और साथ में प्यारे बच्चों इसका एक पार्ट टू वीडियो भी अपलोड किया जाएगा, वहाँ से भी आप इसको अच्छे से देखना। और अगर कभी भी या कि किसी भी वीडियो में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम या समस्या होती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलना। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि शब्द विचार यानी शब्द क्या होते हैं। सबसे पहले यही टर्म को समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए हम लोग बात कर लेते हैं शब्द को लेकर कि शब्द क्या होते हैं। तो आइए यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले इसका परिभाषा की बात करें तो एक या एक से अधिक वर्णों से मिलकर, एक या एक से अधिक वर्णों से मिलकर जो बने सार्थक ध्वनि समूह होते हैं उन्हीं को हम लोग शब्द कहते हैं। ये वाले परिभाषा को आपको नोट कर लेने हैं कि एक या एक से अधिक वर्णों से बने सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। शब्द के भेद, शब्द के उत्पत्ति या स्रोत, रचना या बनावट, प्रयोग तथा अर्थ के आधार पर शब्दों के भेद निम्न नीचे दिए गए हैं, जिनमें सबसे पहला पॉइंट हम लोग आज बात करेंगे वह उत्पत्ति के आधार पर बात करेंगे। तो आइए देख लेते हैं कि उत्पत्ति एवं स्रोत के आधार पर हिंदी भाषा के शब्दों को चार उपभेदों में बांटा गया है। जी हाँ, ध्यान रखेंगे, उत्पत्ति के आधार पर कितने उपभेदों में, चार उपभेदों में बांटा गया है, जिनमें फर्स्ट आपको बताया गया है तत्सम शब्द। आइए बात कर लेते हैं तत्सम शब्द को लेकर। तो किसी भाषा में प्रयुक्त उसकी मूल भाषा के शब्दों को, किसी भाषा में प्रयुक्त उसकी मूल भाषा के शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। यानी हिंदी के मूल जो शब्द होंगे, मूल भाषा के जो शब्द होंगे, उन्हीं को हम लोग तत्सम शब्द कहते हैं। हिंदी की मूल भाषा यानी संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। आप ये भी लिख सकते हैं इसका परिभाषा के रूप में कि हिंदी की मूल भाषा संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं उन्हें हम लोग कौन सा शब्द कहते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं अट्टालिका, अपर्ण, फिर उसके बाद अर्पण, उसके बाद फिर आम्र, फिर उसके बाद उष्ट्र, कर्ण, गंधर्व, क्षेत्र, ये सभी कौन से शब्द के अंतर्गत आएंगे? तो ये सभी तत्सम शब्द के अंतर्गत आएंगे। अगला जो हम लोग पॉइंट्स देखेंगे उसमें तद, तद्भव को देखेंगे। तो तद्भव क्या होता है कि उच्चारण की सुविधा अनुसार, उच्चारण की सुविधा अनुसार संस्कृत के वे शब्द जिनके हिंदी में जिनके हिंदी में रूप परिवर्तित हो गया है, हिंदी में तद्भव शब्द कहलाते हैं। यानी जिनका जो संस्कृत के संस्कृत के वे शब्द हैं जिनका हिंदी के रूप में परिवर्तित हो गया है, तो ऐसे जो शब्द कहे जाएंगे वह कौन से शब्द कहे जाएंगे? वे तद्भव शब्द कहे कहे जाएंगे। जैसे चंद्र से क्या बन गया? चांद बन गया, चांद बना। फिर अग्नि से आग बना, जिह्वा से जीभ बने। तो ये सभी जो शब्द देखने को मिलेंगे इनको हम लोग कौन सा शब्द कहेंगे? तद्भव शब्द कहेंगे। जो यहाँ पे आपको एक सूची दिया गया तद्भव तत्सम तद्भव शब्द को लेकर। जैसे यहाँ पे आकार देख सकते हैं, आकार्य का क्या बनाया गया? आकाश। फिर उसी तरह से यहाँ पे यह तत्सम है और यह एक तद्भव है। तद्भव में अग्नि है, इसको आग बनाया गया, अग्रवती को अगाड़ी बनाया गया, अक्षय को आखा बनाया गया, अच्छत को अच्छत बनाया गया, अच्छी को आंख बनाया गया, अग्र को आगे बनाया गया, अज्ञान को अजान बनाया गया, अच्युत को अचूक। तो ये सभी चीज़ों को आप वीडियो पॉज करके देख लेंगे। आप इसको खुद से भी पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि आप लोग भी इसका भी अच्छे से समझ सकेंगे। और अगर आपको कोई भी समस्या आती है, प्रॉब्लम आती है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए आगे की सीरीज में आगे बढ़ते हैं। ये सभी वीडियो पॉज कर करके आप लोगों को देख लेने हैं। जैसे यहाँ से उष्ट की बात किया गया तो उष्ट मतलब यहाँ पे ऊँट बताया गया, वही उलखलू का बात किया रह गया तो यहाँ पे उखली बताया गया। तो ये सभी तत्सम से तद्भव में कैसे चेंजिंग आ रहे हैं ये सभी आपको देखने हैं। चलिए आगे के सेशन में यहाँ पे और भी हैं, देख रहे हैं ग्रंथि को गांठ बनाया गया, गर्मी को घामा बना घाम बनाया गया, चतुर्थी को चौथ बनाया गया, जन्म को जन्म बनाया गया। तो ये सभी चीज़ों आपको यहाँ से देखने हैं। चलिए अगला जो हम लोग पॉइंट्स देखेंगे वह कहता है, यहाँ से देख सकते हैं नौ, नकुल, नेवला, नारिकेल, नारियल जिसको कहा गया, पुष्प, पहुप कहा गया। तो ये सभी चीज़ यहाँ से आपको देखने हैं। पूर्व पूरब देखा बताया गया, भक्त भगत बताया गया, भद्र भल्ला बताया गया, उसी प्रकार मार्ग मार्ग बताया गया, देख सकते हैं रज्जु रस्सी रक्षा राखी, ये सभी चीज़ देखने हैं आपको। लक्ष्मण लखन बताया गया, फिर उसका लक्षण के लक्षण बताया गया, देख सकते हो आप लोग। शमसू को सुंड बताया गया, श्रृंगार को श्रृंगार बताया गया। ये सभी चीज़ आपको यहाँ से समझने थे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं देशज शब्द की। तो यहाँ पे देशज शब्द क्या होता है प्यारे बच्चों, समझेंगे कि किसी भाषा में प्रचलित वे शब्द जो क्षेत्रीय जनता द्वारा आवश्यकता अनुसार गढ़ लिए जाते हैं, यानी किसी भाषा में प्रचलित वे शब्द जो क्षेत्रीय जनता के द्वारा आवश्यकता अनुसार गढ़ लिए जाते हैं, ऐसे जो शब्द कहलाते हैं वे देशज शब्द कहलाते हैं। इसका परिभाषा आप यहाँ से नोट करोगे कि भाषा के अपने शब्दों को देशज शब्द कहते हैं। सिंपल में भाषा के अपने शब्दों को देशज शब्द कहते हैं। साथ ही वे शब्द भी देशज शब्दों के श्रेणी में आते हैं जिनके स्रोत का कोई पता नहीं है तथा हिंदी में संस्कृतेतर भारतीय भाषा में आ गए हैं। तो ऐसे जो शब्द कहे जाएंगे वह कौन से शब्द कहे जाएंगे, देशज कहे जाएंगे। अपनी गणन से बने शब्द जैसे यहाँ से देख सकते हैं उटपटांग, उद्यम, अंगोछा, कंजड़, खटपट, चखा, खचाखच, खराटा, खिड़की, खुरपा, गाड़ी, गड़गड़ाना, गड़बड़, घेवर, ये सभी जो पॉइंट्स हैं ये सभी गणन से बने हैं, अपनी गणन से। ऐसे जो शब्द होंगे वह कौन से कहलाएंगे, देशज कहलाएंगे। तो आप इसको पॉज करके अवश्य पढ़ लें पूरे को। फिर उसके बाद द्रविड़ जातियों की भाषाओं से आए देशज शब्द, जिनमें देख सकते हैं अंडल, कज्जल, नीर, पंडित, माला, मीन, कांच, काट, कटी, चिकना, ताला, लुंगी, डोसा, इडली, ये सभी जो है वह द्रविड़ जातियों की भाषाओं से आए देशज शब्द हैं। फिर वही कोल संथाल की बात करें, कोल संथाल आदि जातियों की भाषा से बने हिक्की के देशज शब्द, जिनमें देख सकते हैं कदली, कदली से केला बना, कपास से कपास बना, सरसों, कोड़ी, ताम, तांबुल, परवल, बाजरा और भिंडी, ये सभी जो है वह कोल संथाल जातियों के हैं। उसके बाद हम लोग अगला जो बात करेंगे नंबर फोर में, वह विदेशी शब्द को लेकर बात करेंगे। तो आइए विदेशी शब्द को देखते हैं कि राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक कारणों से किसी भाषा में अन्य देशों की भाषाओं से भी शब्द आ जाते हैं, उन्हें हम लोग विदेशी शब्द कहते हैं। फिर से ध्यान रखेंगे कि राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक कारणों से किसी भाषा में अन्य देशों की भाषाओं से भी शब्द आ जाते हैं, उन्हें हम लोग कौन सा शब्द कहते हैं, विदेशी शब्द कहते हैं। हिंदी भाषा में प्रयुक्त अंग्रेजी, अरबी, फारसी, पुर्तगाली, तुर्की, फ्रांसीसी, चीनी भाषाओं के अतिरिक्त डच, जर्मनी, जापानी, तिब्बती, रूसी, यूनानी भाषा के भी शब्द प्रयुक्त होते हैं, जिन्हें हम लोग विदेशी शब्द के अंतर्गत रखते हैं। ध्यान रखेंगे ये पूरे पॉइंट्स को। अंग्रेजी भाषा के शब्द जो प्राय हिंदी में प्रयुक्त होते हैं, जैसे अंडरवियर, ये सभी हिंदी में प्रयुक्त होते हैं, लेकिन ये भी हैं कौन सा, तो अंग्रेजी। अस्पताल हो गए, engineer, x-ray, agent, MP, class, clerk, collector, coffee, ये सभी जो है वह अंग्रेजी भाषा के शब्द हैं। आप इसको वीडियो पॉज करके अवश्य देख लें। अरबी भाषा के शब्द की बात करें तो अरबी भाषा के शब्द में आप देख सकते हैं अकल, अजीब, अदालत, आज़ाद, आदमी, इज्जत, इलाज, इंतजार, इनाम, इस्तीफा, औलाद, कमाल, कब्जा, कानून, कुर्सी, किताब, किस्मत, कबीला, कीमत, गरीब, जनाब, जलसा, ये सभी पॉइंट्स को आप लोग देख लेंगे। आप इसको वीडियो पॉज करके जरूर पढ़ लें। फारसी के शब्द की बात करें तो फारसी में देख सकते हो अखबार, अमरूद, आराम, आवारा, आसमान, आतिशबाजी, आमदनी, कमर, कारीगर। ये जो सभी पॉइंट्स आएंगे प्यारे बच्चों, ये सभी विदेशज के अंतर्गत आएंगे, विदेशी के अंतर्गत आएंगे। पुर्तगाली भाषा से बात करें तो अचार, अगस्त, अल्पीन, आलू, आया, अनानस, इस्पात, कनस, कनस्तर, कार्बन, कमीज, कमरा, गमला, गोभी, गोदाम, चाबी, तैलीमत, नीलाम, पीपा, पादरी, पिस्तौल, फीता, ये सभी जो आएंगे वह पुर्तगाली से आएंगे। तुर्की से बात करें तो तुर्की से आका, उर्दू, एलची, काबू, खां, कैंची, काबू, कुर्की, कलंगी, कालीन, खंजर, खां, चाक, चीक, ये सभी जो पॉइंट्स देखने को आपको देखने को मिलेंगे, ये सभी यहाँ से तुर्की से मिलेंगे। आइए आगे की पॉइंट्स में देखें तो अगला जो हम लोग देखेंगे वो फ्रेंच को देखेंगे, जो फ्रांसीसी से है, जिनमें अंग्रेज, काजू, कारतूस, coupon, table, mayor, marshal, menu, restaurant, soup, ये सभी फ्रेंच हैं। चीनी से चाय, लीची, लोकाट, तूफान है। डच से तरूप, बम, चिड़िया, ड्रिल है। ना, जर्मनी से नाज़ी, नाजीवाद, कीडर गार्टन है। फिर जापानी से कौन सा रिक्शा, सायोनारा है। लामा, तिब्बती से लामा डॉडे है। जार से सोवियत, रूबल, स्पुतनिक, बुजुर्ग, ये सभी रूसी से हैं। फिर उसी यूनानी से बात करें तो academy, atom, atlas, telephone, Bible, ये सभी यूनानी से हैं। आइए हम लोग कुछ संकर शब्द को देख लें जो हिंदी के, हिंदी में वे शब्द जो दो अलग अलग भाषाओं के मिल शब्दों के शब्दों को मिलाकर बना लिए गए हैं, उन्हें हम लोग संकर शब्द कहते हैं। फिर से रिपीट कर रहे हैं कि हिंदी के वे शब्द जो दो अलग अलग भाषाओं के शब्दों को मिलाकर बना लिए गए हैं, उन्हें हम लोग संकर शब्द कहते हैं। जिनमें आप देख सकते हैं अग्निबोट जो अग्नि संस्कृत है, बोट अंग्रेजी है। टिकट घर जो टिकट अंग्रेजी है, घर हिंदी है। तपैदिक जो तप फार तप फारसी है, दिक अरबी है। तो ये सभी चीज़ों को आपको अपने से देखना है, खुद से देखना है, ताकि आप लोग इसको अच्छे से कवर कर सकें। आइए हम लोग आगे की बात करें तो रचना के आधार पर शब्दों को देखते हैं। तो रचना के आधार पर शब्द को यहाँ पे तीन तरीके से बताया गया है। एक तो बताया गया रूढ़ शब्द, दूसरा का यौगिक शब्द और तीसरा योग रूढ़ शब्द। तो आइए सबसे पहले रूढ़ शब्द को लेकर आगे बढ़ते हैं। तो कहता है कि वे शब्द जो किसी व्यक्ति, स्थान, प्राणी और वस्तु के लिए वर्षों से प्रयुक्त होने के कारण किसी विशिष्ट अर्थ में प्रचलित हो गए हैं, वह रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जी हाँ, वह कौन से शब्द कहलाते हैं? वह रूढ़ शब्द कहलाते हैं। और इन शब्दों के निर्माण की जो प्रक्रिया होती है वह पूर्णतः ज्ञात नहीं होती है, इनका अन्य अर्थ भी हो नहीं होता है तथा इन शब्दों के टुकड़े करने पर भी उन टुकड़ों से स्वतंत्र अर्थ नहीं होते। जैसे दूध, गाय, रोटी, दीपक, पेड़, पत्थर, देवता, आकाश, मेढक, स्त्री, ये सभी जो देखने को मिलेंगे ये सभी रूढ़ शब्द के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला जो हम लोग सेकंड देखेंगे वह यौगिक शब्द को देखेंगे। तो कहता है कि वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बने हैं। आप इसको ये सभी चीजों को नोट भी करना है प्यारे बच्चों, आप लोग ध्यान रखेंगे, आप लोग इसे नोट करेंगे ताकि आप लोगों को रिवीजन करने में अपने नोटबुक से आसानी होगा। आप नवी वीडियो को सेकंड बार या थर्ड बार नहीं देखेंगे, तीन बार चार बार नहीं देखेंगे, तो आप अपना नोटबुक को देख लें ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो जाए। तो यहाँ से यौगिक शब्द को, यौगिक शब्द का परिभाषा आप यहाँ से इसको नोट कर लेंगे, ये पॉइंट्स को नोट कर लेंगे, जिन्हें हम लोग कौन सा शब्द कहते हैं, यौगिक शब्द कहते हैं। तो कहता है कि वे दो, वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बने हैं, उन शब्दों का अपना पृथक अर्थ भी होता है, किंतु वे मिलकर अपने मूल शब्द से संबंधित या अन्य किसी नए अर्थ का भी बोध कराते हैं। उन्हें हम लोग कौन सा शब्द कहते हैं, यौगिक शब्द कहते हैं। समस्त संधि, समास, उपसर्ग तथा प्रत्यय से बने शब्द यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे विद्यालय, प्रेम सागर, प्रतिदिन, दूधवाला, राजमाता, ईश्वर प्रदत्त, राष्ट्रपति, महर्षि, कृष्-, कृष्णा, कृष्णापर्ण, चिड़ीमार, ये सभी यौगिक शब्द के अंतर्गत आते हैं। अगला जो नंबर थर्ड पे यहाँ पे आपको बताया गया वह योग रूढ़ शब्द को दिखाया गया। वे यौगिक शब्द जिनका निर्माण पृथक पृथक अर्थ देने वाले शब्दों के योग से होता है, किंतु वे अपने द्वारा प्रतिपादित अनेक अर्थों में से किसी एक विशेष अर्थ के लिए प्रतिपादित होकर रूढ़ हो गए हैं, तो ऐसे शब्दों को कौन सा शब्द कहा जाता है, योग रूढ़ शब्द कहते हैं। इसे कौन सा शब्द कहते हैं, इसे हम लोग योग रूढ़ शब्द कहते हैं, ध्यान रखेंगे। एग्जाम्पल के रूप में पीताम्बर शब्द में पीत और आम्बर के योग से बना है, वही जो विष्णु के अर्थ में रूढ़ है, जो विष्णु के अर्थ में क्या है, रूढ़ है। इसी प्रकार दशानन, हिमालय, जलज, जलद, गजानन, लंबोदर, त्रिनेत्र, चतुर्भुज, घनश्याम, राजनीचर, विषधर, चक्रधर, षडानन, फिर उसके बाद रावणा, रावणारी, मुरारी, ये सभी चीज जो यहाँ से देखने को मिलेंगे ये योग रूढ़ शब्द के अंतर्गत आएंगे। चलिए नंबर थर्ड में हम लोग जो बात करेंगे वह प्रयोग के आधार पर देखेंगे। तो आइए देख लेते हैं कि प्रयोग के आधार पर हिंदी में शब्दों को दो भेद किए जाते हैं। एक तो विकारी शब्द किए जाते हैं, एक अविकारी या इसको अव्यय शब्द भी बोला जाता है। तो आइए बात कर लेते हैं कि विकारी शब्द क्या है। तो ये शब्द जिनका रूप, लिंग, वचन, कारक और काल के अनुसार परिवर्तित होता है उन्हें हम लोग विकारी शब्द कहते हैं।
उन्हें हम लोग कौन सा शब्द कहते हैं? उन्हें हम लोग विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्दों में समस्त संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया शब्द आते हैं। इनका विस्तृत अध्ययन अलग अलग प्रकरण में किया गया है। उसके बाद हम लोग देखेंगे अविकारी शब्द या अव्यय शब्द। वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है, अर्थात इन शब्दों का अर्थ सदैव सदैव वही रहता है, तो ऐसे शब्दों को हम लोग अविकारी या अव्यय शब्द कहते हैं। और अव्यय शब्द, अविकारी शब्दों में क्रिया विशेषण आते हैं, संबंध बोधक अव्यय आते हैं, समुच्चय बोधक अव्यय आते हैं, विस्मयादि बोधक अव्यय आदि शब्द आते हैं। अब हम लोग बात करेंगे अर्थ के आधार पर शब्दों के भेद। तो अर्थ के आधार पर शब्दों के निम्नलिखित भेद हैं जो आप यहाँ से देख रहे हैं। एक नंबर फर्स्ट में दिखाया गया एकार्थी शब्द, यानी वे शब्द जिनका प्रयोग प्राय एक ही अर्थ में होता है, ऐसे शब्द को हम लोग एकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे दिन, धूप, लड़का, पहाड़, नदी। अनेकार्थी शब्द वे शब्द जिनके एक से अधिक अर्थ होते हैं तथा उनका प्रयोग अलग अलग अर्थ में किया जाता है, तो ऐसे जो शब्द होंगे उनको हम लोग कौन से शब्द के अंतर्गत रखेंगे? तो अनेकार्थी शब्द के अंतर्गत रखते हैं। थर्ड में यहाँ पे आपको बताया गया पर्यायवाची शब्द कि वे शब्द जिनका अर्थ समान होता है, अर्थात एक ही शब्द के अनेक समानार्थी शब्द पर्यायवाची शब्द भी कहलाते हैं, तो ऐसे शब्द को हम लोग पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं जिनका एक ही अर्थ होता है। फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे विलोम शब्द को लेकर कि वे शब्द जो एक दूसरे के एक दूसरे का विपरीत अर्थ देते हैं उन्हें हम लोग कौन सा शब्द कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। यानी जैसे मान के चलो क, इसका ऑपोजिट दे दिया दूसरा चीज ख, तो इस तरह के जो शब्द देखने को मिलेंगे ये सभी जो शब्द कहलाते हैं वह विलोम शब्द कहलाते हैं। फिफ्थ में दिया गया है सम, समुच्चारित शब्द या युग्म शब्द, यानी वे शब्द जिनका उच्चारण समान प्रतीत होता है किंतु अर्थ बिल्कुल भिन्न होता है, ऐसे शब्दों को समुच्चारित शब्द या समुच्चारित शब्द, युग्म शब्द या समरूपी भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। जैसे अनल के अनिल उच्चारण में समान है किंतु अनल का अर्थ आग तथा अनिल का अर्थ हवा होता है, आप देख सकते हो यहाँ से। फिर उसके बाद नंबर सिक्स में कहा गया कि शब्द समूह के लिए एक शब्द, यानी वे शब्द जो किसी वाक्य, वाक्यांश या शब्द समूह के लिए एक शब्द बनकर प्रयुक्त होते हैं उन्हें उन्हें शब्द समूह के रूप में प्रयुक्त एक शब्द कहते हैं। उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? एक प्रयुक्त शब्द कहते हैं। जिसका कोई शत्रु न हो उसे हम लोग क्या कहेंगे? अजात शत्रु। तो ऐसे शब्दों के लिए जो कहा जाता है वह अनेक शब्दों के लिए एक शब्द या शब्दों के समूह के लिए एक शब्द कहा जाता है।
नंबर सेवेंथ में दिया गया समानार्थक प्रतीत होने वाले भिन्नार्थक शब्द, यानी वे शब्द जो मोटे रूप में समान अर्थ वाले प्रतीत होते हैं किंतु उनमें अर्थ का इतना सूक्ष्म अंतर होता है कि उन्हें अलग अलग संदर्भ में ही प्रयुक्त करना पड़ता है। जैसे अस्त्र शस्त्र। अस्त्र शब्द उन हथियारों के लिए प्रयुक्त होता है जिन्हें फेंककर वार किया जाता है। तीर, बम, बंदूक आदि सभी शस्त्र उन हथियारों को कहते हैं जिनका प्रयोग पास में रखकर ही किया जाता है। जैसे लाठी, तलवार, चाकू, भाला, ये सभी जो आएंगे वह सभी कौन से आएंगे? शस्त्र के अंतर्गत आएंगे। तो ध्यान रखेंगे आप सभी पॉइंट्स को। उसके बाद समूहवाची शब्द की बात किया गया है एट में कि वे शब्द जो किसी एक समूह का बोध कराते हैं उन्हें हम लोग समूहवाची शब्द कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे बात किया गया गट्ठर, लकड़, गट्ठर जो लकड़ी या पुस्तकों का हो, गुच्छा, फिर उसके बाद गिरोह, जोड़ा, जत्था, ये सभी चीज यहाँ से समूहवाची शब्द के अंतर्गत आते हैं। फिर उसके बाद नौ, नौ में जो देखेंगे वह कौन सा देखेंगे? ध्यानार्थक शब्द को देखेंगे। वे ध्यानात्मक शब्द जिनका अर्थ ध्वनियों पर आधारित होता है, इनमें दो उपभेद में दो उपभेदों में बांट सकते हैं। तो ऐसे जो शब्द होंगे वे ध्वनार्थक शब्द के अंतर्गत कहे जाएंगे। पशुओं की बोलियां जिनमें किलकिलाना, गुजारना, दहाड़ना, ये सभी शब्द आते हैं। पक्षियों की बोलियां, ये सभी चीज़ यहाँ से आप देख सकते हैं। जड़ों की ध्वनियाँ, अन्य शब्द जिन्हें छलछलाना, लहलहाना, दमदमाना, चमचमाना, ये सभी चीज़ यहाँ से हम लोगों ने आज अच्छे से कवर किया। तो उम्मीद है आज का सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हुआ होगा। यहाँ से कुछ सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हैं कि निम्नलिखित में तत्सम शब्द कौन सा है, आपको चुनना है। फिर उसका निम्नलिखित में तद्भव शब्द कौन सा है, फिर निम्नलिखित निम्न में कौन देशज शब्द है, फिर उसके बाद योग रूढ़ शब्द का चयन कीजिए। तो आप लोग इसका अच्छे से जवाब देंगे। और कुछ आपको आपके लिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी छोड़े जा रहे हैं कि तत्सम शब्द किसे कहते हैं, कोई चार तत्सम शब्द लिखिए। निम्न तद्भव शब्दों के तत्सम रूप बताना है आपको। अचरज, कुमार, घी, बांझ, ये सभी को आपको तत्सम रूप बताने हैं। तत्सम, तद्भव तथा देशज शब्दों का आपको पृथक कीजिए, जो यहाँ पे आपको दिया गया अलग अलग आपको करना है। यौगिक शब्द किसे कहते हैं, यौगिक एवं योग रूढ़ में अंतर आपको स्पष्ट करने हैं। कोई चार समूहवाची शब्द लिखिए। ध्यानार्थक शब्द से आप क्या ऐसे क्या आशय है, चार ध्यानार्थक शब्द लिखिए। तो आज का सेशन प्यारे साथियों यहीं पे समाप्त होता है। कल हम लोग इसका सेकंड वीडियो देखेंगे जिसमें हम लोग अविकारी विकारी शब्द को डिटेल से बात करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर अगले दिन अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार। चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, take care, bye bye.